केंदर और राजी सरकार स्वास्यस्ता को बेहतर बनाने का दावा कर रही है पर राजधानी पटना से सटे बीटा रिफरल अस्पताल में मोवाइल की रोशनी में टाका और मलहम पटी करने का मामला सामने आया है बीटा रेफरल अस्पताल में मोवाईल की रोशनी में इलाज करने का या वीडियो लालटेन युक की याद दिलाता है जहां बिजली आपोर्ती कम समय के लिए रहती थी पर इस रेफरल अस्पताल में बिजली के साथ ही जनरेटर का भी इंतिजाम है पर ना जाने यहां के अस्पताल के इस उपरेशन थीयटर में अंधेरा के उचाया रहता है यहां कसर मोवाईल की रोशनी में मरीजो का इलाज किया जाता है मोवाईल की रोशनी में इलाज का या वीडियो वाइरल होने के बाद अस्पताल प्रवंदन पर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं पर यहां के कर्मचारे से लेकर अधिकारी तक इस मामले पर कुछ भी बोलने को तयार नहीं है ऐसे में जिला प्रशासन और स्वास्त विवाग के अधिकारीयों को इस मामले पर संग्यान लेकर कारवाई करनी चाहिए क्योंकि हर तरह के सुविदा रहने के बापजूद इलाज के दोरान मरीजों के साथ खिलबार किया जा रहा है बीटा से संतोष कुमार की रिपोर्ट